Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे यूरोपीय कंपनियों के भारत में आने का क्रम। तो आप इस वीडियो को पूरा बहुत ही ध्यान से देखिए, क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपको इन टॉपिक से संबंधित कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं अनअकैडमी पर भी पढ़ाता हूं, तो आप अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके उसमें the GS platform search करके आप हमारे साथ अनअकैडमी पर जुड़ सकते हैं। और मैंने अपनी Unacademy Profile की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो उस पर क्लिक करके आप मैं अनअकैडमी पर फॉलो कर सकते हैं और वहां पर हमारी वीडियोज को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो देखिए, आधुनिक काल में जो यूरोपीय कंपनियां भारत में आई थी तो उनके आने का क्रम क्या है। तो सबसे पहले देखते हैं कौन-कौन सी कंपनियां भारत में आई, इनके बाद इनको, इनके क्रम को याद करने की हम लोग ट्रिक देखेंगे। तो सबसे पहले पुर्तगाली भारत में आए चौदह सौ अट्ठानवे में, इसके बाद अंग्रेज भारत में आए ईस्ट इंडिया कंपनी जो कि सोलह सौ में आई, इसके बाद डच ईस्ट इंडिया कंपनी आई जो सोलह सौ दो में आई, इसके बाद डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ सोलह में आई, इसके बाद फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी सन सोलह सौ चौंसठ में, और इसके बाद स्वीडन की स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी सन सत्रह सौ इकतीस में आई। ठीक है, तो ये यूरोपीय कंपनियों के भारत में आने का क्रम है। अब इसको ट्रिक के माध्यम से कैसे याद करेंगे, चलिए देखते हैं। यहां पर आपके सामने स्क्रीन पर ट्रिक लिखी है, पुत्र अड़ा तो डैड फंसा। मान लीजिए आपको इस तरह से याद करना है, किसी, अ, बालक ने, किसी लड़के ने अपने डैडी से, अपने डैड से, पिताजी से एक बाइक की डिमांड की है और डैडी के पास पैसे नहीं है, तो इस तरह से उनके पास एक अज-, असमंजस की स्थिति है। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं कि पुत्र अड़ा है तो डैड फंसा। ठीक है, तो आप कैसे याद करेंगे, पुत्र से पुर्तगाली, ठीक है, अडा में देखिए आ दिया गया है तो आ से अंग्रेज, डा से डच, डैड से डेनिश, फंसा यानी कि फा से फ्रांसीसी और सा से स्वीडिश। ठीक है, तो इस तरह से आप इन यूरोपीय कंपनियों के भारत में आने की ट्रिक को याद कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये ट्रिक आपको जरूर पसंद आएगी। अब चलिए देख लेते हैं इन यूरोपीय कंपनियों से संबंधित कुछ फैक्ट। तो देखिए, भारत में पुर्तगाली सबसे पहले सन चौदह सौ अट्ठानवे में आए थे और सबसे अंत में उन्नीस सौ इकसठ में गए थे। इसके बाद भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना अंग्रेज व्यापारियों ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम से पंद्रह वर्षों के आज्ञा पत्र को लेकर इकतीस दिसंबर सन सोलह सौ में की थी। ठीक है, इसके बाद भारत में व्यापार करने के लिए बीस मार्च सन सोलह सौ दो को east Dutch East India company की स्थापना हुई थी। इसके बाद डेनमार्क की ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सन सोलह सौ सोलह में हुई थी। इसके बाद फ्रांस के सम्राट, सम्राट लुई चौदहवें के मंत्री काल्बर्ट के द्वारा सन सोलह सौ चौंसठ में फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी। और अंत में स्वीडन के व्यापारियों ने सन सत्रह सौ इकतीस में स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की थी। तो ये रहे कुछ सिंपल फैक्ट आपके सामने। तो उम्मीद करते हैं यूरोपीय कंपनियों के भारत में आने की इस ट्रिक को आपने याद कर लिया होगा और बहुत ही सिंपल ट्रिक है, आप इसको याद कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक जरूर कीजिए और लाइक करने के बाद अपने किसी फेसबुक या व्हाट्सएप के एजुकेशनल ग्रुप में इसको शेयर जरूर कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।